नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं कि सन 2023 में लहसुन के भाव में हमें उतार देखने को मिलेगा या चढ़ाव देखने को मिलेगा। ये काफ़ी कुछ आंकड़ों से हमने रिसर्च करी है, क्योंकि पिछले दो सालों से लहसुन के भाव में हमें काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। तो उन्हीं चीज़ों को देखते हुए हमने ये वीडियो जारी किया है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये बताने वाले हैं कि आने वाले 2023 में आपको लहसुन के भाव किस तरीके से देखने को मिलेंगे। तो आप सभी से मेरा निवेदन है कि जिन किसान साथियों ने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जय जवान जय किसान।
तो किसान साथियों, इस वीडियो में हम जो तीन फैक्ट आपको बताने वाले हैं, हमें उम्मीद है उनके अनुसार सन 2023 में आपको लहसुन के भाव आसमान छूते दिखाई दे सकते हैं। पहला फैक्ट इंपोर्ट एक्सपोर्ट, दूसरा फैक्ट प्रोडक्शन, तीसरा फैक्ट डिमांड। अब हम हमारे पहले फैक्ट को समझेंगे। हमारा पहला फैक्ट है इंपोर्ट एक्सपोर्ट। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं कि मोदी जी के निर्यात फॉर्मूले की। तो मोदी जी के निर्यात फॉर्मूले के अनुसार पिछले वर्ष 90 परसेंट निर्यात में वृद्धि हमें देखने को मिली थी। तो पुराने आंकड़ों के माध्यम से और भारत के नए संबंधों से हम पूर्वानुमान लगा सकते हैं कि आने वाले 2023 में हमें निर्यात में लगभग 150 परसेंट वृद्धि देखने को मिल सकती है, जिससे भी हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 2023 में हमें लहसुन के भाव आसमान छूते दिखाई दे सकते हैं। एक चीज़ और किसान साथियों, कि जैसा कि आप सभी को पता है कि आयात निर्यात भी बाजार के भाव में उतार चढ़ाव का मुख्य बिंदु है। तो कोविड के बाद से ही आयात निर्यात पर गहरा असर पड़ा है। पिछले कुछ समय से निर्यात बंद था, ये आप सभी अच्छे से जानते हैं, परंतु अभी खुल चुका है। इसमें कुछ बड़ी समस्याएं आ रही है, जैसे कि समुद्री तट के भाड़े भी इसकी बड़ी वजह बने हैं, जिससे कि कुछ एक्सपोर्टर निर्यात नहीं कर पाते हैं। तो और मेरे किसान साथियों, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत के कुछ प्रमुख निर्यातक देश हैं जहाँ सबसे ज़्यादा भारत एक्सपोर्ट करता है, जैसा कि अमेरिका, इंडोनेशिया और भी ऐसे व्यापारिक देश जिनके भारत से अच्छे संबंध है। और जैसा कि हमने आपको आगे भी वीडियो में बताया है कि कुछ आंकड़ों के अनुसार भारत का लहसुन निर्यात 90 परसेंट अधिक बढ़ा है पिछले वर्षों से। भारत से निर्यात किए जाने वाले मसालों की उन्नीस किस्मों में से लहसुन में सबसे अधिक वृद्धि दर्ज की गई। मसाला बोर्ड के आंकड़ों के अनुसार भारत का लहसुन निर्यात बाईस हज़ार एक सौ इक्यासी टन था, जिसकी कीमत लगभग एक सौ छियासी करोड़ थी। तो किसान साथियों, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की मार्केट में उतार चढ़ाव में अहम भूमिका है। तो आयात निर्यात के इन आंकड़ों के माध्यम से हम पूर्वानुमान लगा सकते हैं कि 2023 में लहसुन का मार्केट बहुत अच्छा हो सकता है। अब अपन बात करते हैं दूसरे फैक्ट की। तो दूसरा फैक्ट है अपना प्रोडक्शन। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछले कुछ समय से निरंतर भाव नहीं मिलने की वजह से 20 से 30 परसेंट कम लहसुन की बुआई की गई है, जो भी भाव बढ़ने का एक मुख्य कारण हो सकता है।
तीसरा फैक्ट है डिमांड। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कोविड के बाद से ही लहसुन की डिमांड लगातार बढ़ती जा रही है। प्रोडक्शन हमारा 30% कम है और डिमांड ज़्यादा होने की वजह से भी हम 2023 में लहसुन के भाव में भारी बढ़त होने का अनुमान लगा सकते हैं। तो किसान साथियों, ये जो तीन फैक्ट है इनके अनुसार 2023 में लहसुन का ग्राफ ऊपर की ओर जाता हुआ दिखाई दे सकता है और इन आंकड़ों के माध्यम से हम उम्मीद लगा सकते हैं कि 2023 में हमें लहसुन के भाव में काफ़ी चढ़ाव देखने को मिल सकता है। तो किसान साथियों, आज की वीडियो यहीं तक थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक ज़रूरी बात कि यह वीडियो महज आंकड़ों पर आधारित है, तो आप जो भी फैसला ले अपने विवेक से ले, इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। वीडियो खत्म करने से पहले जिन किसान भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से पहले ही मिल सके। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको किस फसल के ऊपर पूर्वानुमान लगाना है, तो हम उस फसल के लिए बेहतर से बेहतर वीडियो जारी करेंगे। तो धन्यवाद किसान साथियों, जय जवान जय किसान।